राश्टिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रिये शैक्षिक प्रौध्यूगी की संस्थान द्वरा प्रस्तु थे धनी कारिक्रमों की शंखला क्या है हमारी चारों ओर क्या है हमारे चारों ओर क्या है हमारे चारों ओर प्रस्तु थे उच्चतर माध्धमिक कक्षा के चात्रों हे तु एक वार्ता वार्ता का यह कारिक्रम NCE 8 दौरा प्रकाशित भूगोल की पाठे पुस्तक भारत लोग और अर्थ विवस्था में संकलित पाठ पर आधारित है वार्ता का शीर्शक है विनिर्मान उद्योग अउद्योगिक विकास को आर्थिक विकास के इस्तर को नापने के लिए माप दंड के रूप में उप्योग किया जाता है संसार के सभी विकसित देशों में अउद्योगिक शेत्र अत्यंत विकसित और विवधी कृत होता है भारत में अउद्योगिक विकास के लिए सभी आवश्यक दशाएं विद्यमान है विशाल और विविद प्राकृतिक संसाधनों के साथ इसकी विशाल जनसंख्या सस्ते शमिक सुलब कराती है तथा निर्मित वस्तुओं की खपत के लिए विशाल बाजार भी प्रदान करती है यूरोप में अउद्योगिक क्रान्ति से पूर्व भारत अउद्योगिक द्रश्टी से विकसित देश था भारती उद्योग क्रिशे के साथ एकी कृत थे तथा घरेलू उद्योग राष्ट्रिय अर्थ व्यवस्था के अंग थे भारती दस्तकार और कारिगर, कपड़ा बुन्ना, मिट्टी के बर्तन बनाना, बांस के उपकरण, आभूशन तथा धातूं की वस्थूएं बनाना जानते थे वे लकडी और चमडे की वस्थूएं भी बनाते थे भारत जलयान निर्मान के दिये भी प्रसिद्ध था लेकिन यूरोप में अउद्योगिक क्रांती के बाद भारती बाजारों को ब्रिटन के कारखानों में बनी कम केमत की वस्थूओं से पाट दिया किया भारती यहस्त शिल्प और ग्रामेन उद्योगों में बनी वस्थूएं कारखानों में बनी वस्थूओं का मुकाबला नहीं कर पाईं और इस प्रकार देश के घरेलू उद्योग नश्ट हो गए स्वतंत्रता पूर्वका अउद्योगिक विकास भारत में अउद्योगी करण की शुरुवात सन 1854 में मुख्यतह भारतीय पूजी और उद्यम से मुंबई अर्थात बंबई में सूती वस्त्र बनाने की कारखाने की स्थापना से हुई पहली जूट मिल 1855 में कोलकाता के निकट रिस्रा में स्कॉटिश पूजी और प्रबंध से लगाई गई थी कोईले का खनन भी लगभग उसी समय शुरू हुआ इसके बाद कागस के कारखाने और रासाइने को द्योग भी शुरू किये गए सन 1875 में कुल्टी में कच्चा लोहा बनाने का कारखाना खोला गया 1907 में जम्शित्पुर में टाटा लोहा और स्पात कंपनी की स्थापना के बाद से भारत के अउध्योगिक इतिहास का नया अध्याय शुरू हुआ प्रथम विश्वयुद्ध से पहले उध्योगों का विकास धीमा था अंग्रेज भारती य बाजार को ब्रिटन के उध्योगों के लिए खोना नहीं चाहते थे भारती उध्योग केवल ब्रिटिश उध्योगों के उत्पादों की कमी को पूरा करने वाले थे चीनी और सीमेंट ऐसे ही उध्योग थे द्विती विश्वयुद्ध के दौरान और बाद में परिस्थितियां बहुत बदल गए युद्ध के करण समुद्री मार्ग से बस्तूओं के परिवहन में बाधा पड़ती थी अतह एक उधार नीती अपनाई गई जिसने अउध्योगिक विकास को प्रिरित किया इस पात, चीनी, सीमेंट, काँच, अउध्योगिक रसायन और इंजीनिरी का सामान बनाने वाले उध्योगों की स्थापना की गई इस अवधी में पहले से स्थापित उध्योगों का भी काफी विस्तार हुआ युद्धुत्तर मुद्रा स्फीती और 1947 में देश के विभाजन का उध्योगों पर विशेश रूप से जूट और सूती वस्त्र उध्योग पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ा स्वातंत्रियुत्तर और उध्योगिक विकास स्वातंत्रता के समय भारत का और द्योगिक विकास मुख्य रूप से उपभोगता वस्तुओं तक ही सीमित था मुख्यों द्योग थे सूती वस्त्र, चीनी, नमक, साबुन, चमडे की वस्तुओं तथा कागस कोकिंग कोईला, सीमेंट, स्पात, अलोधातुएं, रसायन जैसी मध्यवर्ती वस्तुओं बनाने वाले विनिर्मान उध्योगों की प्रगती धीमी थी पूंजी गत वस्तुओं बनाने वाले उध्योग बहुत पिछले हुए थे 1947 में एक अउध्योगिक नीति लागू की गई, इसमें अउध्योगिक नीति की रूप रेखा को स्पष्ट किया किया था इसकी अनुसार उध्यमी और सत्ता दोनों के रूप में राज्य की भूमी का निर्धारित की गई थी प्रथम पंचवर्षिय योजना के प्रारंभ से ही औउध्योगिक प्रक्रिया शुरू ही जो बाद की योजनाओं में भी जारी रही प्रथम पंचवर्षिय योजना 1951 से 1956 में उध्योगों की विद्यमान ख्षमता के पूर्ण उप्योग पर मुख्य जोर दिया किया था सार्वजनिक शेत्र तथा निजीक शेत्र में अनेक उध्योग लगाये गए थे देश में प्रथम योजना के दौरान पहली बार इन वस्तूओं का निर्मान किया किया अखबारी कागज, केलशियम कारबाइड, पैनिसलीन, डी डी टी, धुनाई मशीने, स्वचालित करगे, इसपात के तारों के रस्से, जूट कातने के फ्रेम, गहरे कुओं के लिए टर्बाइन पंप, मोटर तथा उच्चतर क्षमता वाले चांसफॉर्मर 1956 के अउद्योगिक नीती प्रस्ताओं के द्वारा, अर्थ व्यवस्था में सार्वजनिक शेत्र को सामरिक महत्व की भूमिका सौपी कई दूसरी पंचवर्षी ये योजना, 1956 से 61 में, पूजी गत तथा वस्तूओं का उत्पादन करने वाली, मशीनों को बनाने वाले उद्योगों पर विशेश बल दिया किया इस योजना के दौरान उद्योगों का विकास और विविधी करन उलेखनी था सारवजनिक शेत्र में इस पात के तीन नए कार खाने लगाए कई बिजली के भारी सामान और भारी मशीनी उपकर्ण उद्योगों तथा भारी इंजीनिरी उद्योगों की विभिन शाखाऊं की आधारशिला रखी कई रसाइन उद्योग ने अत्याधिक प्रगति की यह प्रव्रति अगली योजना में भी जारी रही तीसरी पंचवर्षिय योजना और बाद की तीन वार्षिक योजनाओं में अउद्योगिक विकास की गति में बाधाएं आई ये बाधाएं 1962 में चीन तथा 1965 में पाकिस्तान के साथ युद्ध और 1965 से 67 में भयंकर सूखे के रूप में आई थी चौथी पंचवर्षिय योजना 1979 से 74 के दौरान अउद्योगी करण में असंतुलन को दूर करने के प्रयास किये गए तथा निर्यात के लिए वस्तूओं के उत्पादन को बढ़ावा दिया किया तथा निर्यात के लिए वस्तुएं बनाने वाले उद्योगों की स्थापना को प्रोत्साहित किया किया ताकि और अधिक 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 निर्यात किया जा सके। पांचवी पंचवर्षी योजना 1974 से 89 में निर्यातोन्मुक वस्तुओं के उत्पादन तथा जन उपभोग की वस्तुओं के उत्पादन पर बल दिया गया। इसी समय पेट्रोलियम की कीमतों में भारी तेजी से नकेवल भारत में अपेतु पूरे संसार में आर्थिक संकट पैदा हो गया। चटी पंचवर्षी योजना 1980 से 85 में अउद्योगिक नीति का उदारी करण किया किया। उत्पादन तेजी से बढ़ने लगा तथा इलेक्ट्रोनिक उद्योग ने असाधारन प्रगति की। देश में लगु कम्प्यूटरों, सूक्ष्म संसाधित्रों अर्थात प्रसेसरों, संचार उपकरणों, रेडियो प्रसारन और दूर दर्शन प्रसारन उपकरणों आदे का उत्पादन होने लगा। बिजली के उपकरणों, मोटर वाहनों और मशीनी उपकरण बनाने वाले उद्योगों की प्रगति भी संतोष चनक थी। 1985 से नब्वे, सात्वी पंचवर्षी योजना से एकी कृत और उद्योगिक नीते अपनाई कई। इसके अनुसार, देश के विशाल घरेलू बाजार और निर्यात की संभावनाओं को ध्यान में रखकर उद्योगों का विकास की आकिया। 1991 की नई अउद्योगिक नीती में उद्योगिक करण के अनेक उपायों की घोशना की गई। इस नीती के अनुसार, आठवी पंचवर्षी योजना 1992 से 1997 के दौरान अउद्योगिक क्रिया कलापों में निजीक शेत्र की भागीदारी को बहुत प्रोथसाहन दिया केया। इस तरह से थे। निवेश संबंधी बाधाएं हटा दी गई। व्यापार को बंधन मुक्त कर दिया गया। कुछ शेत्रों में विदेशी प्रोध्योगिकी आयात करने की छूट दी गई। विदेशी प्रत्यक्ष निवेश अर्थात विनियोग की अनुमति दी गई। अउद्योगिक लाइसेंस पध्यति को सरल और नियंत्रन मुक्त कर दिया गया। सार्वजनिक शेत्र के सुरक्षित क्षेत्रों को घटा दिया गया। तथा सार्वजनिक शेत्र के कुछ चुने हुए उपक्रमों का विनिवेशी करण किया। अर्थात इन्हें निजी कम्पनियों को बेच दिया गया क्या है हमारे चारों ओर अभी आप सुन रही थी ये वारता इवं प्रस्तुती वंदना अरि मर्धन